यह है दतिया जिला जो भारत के मध्य प्रदेश राज्य का एक एतिहासिक जिला है। स्वामी जी महाराज के द्वारा बगला मुखी देवी तथा धूमवाती माता की स्थापना की गई थी। जिससे यह शहर पीतामबरा देवी के नाम से काफी ज्यादा मशूर है। 14 में पूरी तरह से निर्मान करवाया था। वहीं दतिया जिले के सेक्स रेशियो की बात करें। दतिया जिले में 1000 पुरुषों पर 873 महिलाएं हैं। दतिया जिले में जाती धर्म के अनुसार 95.04% हिंदू, 3.62% मुसल्मान, 1% बौध और 0.45% अन्य धर्मों के लोग निवास करते हैं। शैक्षिक द्रिष्टिकोंड से दतिया जिले की कुल लिटरेसी रेट 72.63% है। और दतिया जिले में बोली जाने वाली मुख्य भाशाएं हिंदी, बुंदेली और उर्दू हैं। प्रशासनिक द्रिष्टिकोंड से दतिया जिले में 5 तहसीले हैं, जिसमें शामिल दतिया, बडोनी, सेवरहा, इंद्रगड और अर्भांडेर हैं। जिले में 3 ब्लॉक, 23 पुलिस स्टेशन, 290 ग्राम पंचायतें और कुल गांव की संख्या 735 है। दतिया जिले की मुख्य अर्थ व्यवस्था कृषि पर निर्भर हैं। यहां के ज्यादतर लोग खेती करके अपना जीवन यापन करते हैं। यहां की मुख्य फसलें, गेहूं, ज्वार बाजरा, कपास वद्दलहनी फसलें हैं, जो भरपूर मात्रा में उगाई जाती हैं आवागमन के द्रिष्टिकोन से दतिया जिला रेल मार्ग, सडक मार्ग, हवाई मार्ग, तीनों मार्गों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। रेल मार्ग, जिले का मुख्य रेल्वे स्टेशन, वह दतिया रेल्वे स्टेशन है। यह रेल्वे स्टेशन ग्वालियर जिले का सबसे करीबी हवाई अड़ा ग्वालियर हवाई अड़ा है जिसकी दूरी दतिया शहर से 86 किलोमीटर की है। राम सागर तालाब, करण तालाब, इंदर गढ़ का किला जैसे कई खूब सूरत परियतन स्थल दतिया शिले में मौझूद है। फ्रेंड्स ये वीडियो कैसा लगा? कमेंट में अपनी राय लिखें, मिलते हैं एक और नई वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।